अब आपको मिलेगा हर वीडियो में बिल्कु सटिल जानकरी आज हम लाएं हैं आपके लिए एक स्पेसल वीडियो तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं अब आपको इंतिजार था CTI के ऑनलाइन रेश्टेशन फार्म का जो की वो आचुका है नोटिफिकेशन और उसका नोटिफिकेशन देख लीजिए जिसका डेट अभी हम देखते हैं कर लेते हैं कि ये डेट कंफर्म है कि नहीं है अभी जैसे किसा जानकारी हमें मिला है कि CIT कर पाएंगे यानि कल से आप रेश्टेशन कर पाएंगे तो हम सबसे पहले CITS एडमिशन इटाइचन नहीं के साइट पर पहुंच चुके हैं यहां पर हमें एक यहां पर लिंक मिलता है जो कि यहां क्वालिफिकेशन देर रखा है क्वालिफिकेशन क्या है और ऑनलाइन क इसके बारे में बता चुका हूँ कि क्या होगा eligibility जो test है उसे हमने बता रखाया कि 75 questions technical के आएंगे और 65 questions non-technical मतलब reasoning और math के आएंगे तो friends चलिए जल्दी से हम आपको दिखाते हैं जो आपको इंतियार है उसी चीज़ पर ले चलते हैं निम्मी online admission के site पर ले चलते हैं तो आपको देखने मिल जाता है कि नीचे तीन लिंक दिया गया है CITS 2019 admission और advanced diploma in quality course site link CITS 2018 view result तो आपको first link पर ही क्लिक करना है CITS 2019 पर यहाँ पर click करेंगे तो एक नई site open हो जाएगी नई site open हो जाएगी यहाँ पर 2019 करके ही है यहाँ पर advanced diploma vocational course इससे मतलब नहीं है में transfer allotment इसस कि देखने मिल ला है निम्मी online admission.in update will be shown here मतलब CITS 2020 online registration start from 56220 जो की बिल्कुल correct है जो information मिला है मैं मैं आप तक पहुचा रहा हूँ वो बिल्कुल correct information है तो friends आपके लिए खुसकबरी है आपके लिए अच्छा मौका है कल से आप इसका registration form apply कर पाएंगे और friends बता दें कि जो य OBC के लिए जो भी है CST के लिए उनके लिए रहेगा 300 रुपे और general OBC के लिए 500 रुपे तो friends इसका full detail हम आपको बताएंगे वीडियो में लेकिन ये सबसे जरूरी सूचना था कि आप लोग को बहुत इंतियार था काफी दिनों से आप लोग comment करके पूंच रहे थे वीडिय होंगा कि आप लोग केरफुली एक्जाम दीजिएगा और इसकी तो तैयारी करना है आपको टेक्निकल जो है 75 कोश्चन आएंगे उसको पढ़ लेने अच्छे से और non-tech normally आता है तो आपका एक्जाम आराम से निकल जाएगा और अच्छे अंक लाकर आप अच्छे college पा सकत सकते हैं और बात करें B-tech student की तो जो B-tech कर रखे हैं उनके लिए golden अपरचुंटी है वो भी आराम से इसमें अप्लाई कर सकते हैं लेकिन इसमें क्या है आप यत पॉली की हैं वो B-tech की हो जिस trade में आप अप्लाई करोगे आप mechanical में जैसे है तो उसमें फिटर टेनर मसीनिस् तो mechanical वाली चार्व ट्रेड में किसी में भी अप्लाई कर सकते हैं लेकिन जिस trade में आप अप्लाई करोगे उसकी trade की theory पढ़ने पड़ेगी आपको क्योंकि उसी branch की trade theory से आपको 75 question देखने को मिलेंगे तो friends इतनी information बहुत correct information थी जो कि आपके लिए बहुत जरूरी था तो कल का इंतियार करिए अभी थोड़ा और इंतियार करना पड़ेगा कल के लिए कल से हो सकता है कि online registration start हो जाए जैसा कि यह निम्मी के साइट पर दिखा रहा है 15-6-2020 से online registration form जो है वो start है तो friends यह news बहुत important थी आपके लिए मज़रा time ने लूँगा बस इतना ही बताना था कि आप आपको admission का जो date वह आ चुकी है और आपको अच्छे से college मिल जाता है यहाँ पर लेकिन अच्छे college दभी मिलेंगे जब आपका अच्छा marks होगा तो friends अभी से आपको तैयारी करने का मौका भी मिल चुका है और registration करने के बाद आप 15 दिन भी 60 से पढ़ लेते हैं उसके लिए म हमारी चैनल पर वीडियो मिल जाएंगे तो friends point 32 पर YouTube चैनल पर आपको सारी जयनकारी सारी information मिलेगी और यह CTI कर रहे हैं तो POT class इस समय हरी सर चला रहे हैं जो की बहुत बढ़िया जयनकाई दे रहे हैं अच्छे से full details में तो आपको उनकी class attend करना चाहिए और CITS related हर information आपको सबसे पहले thanks watching bye bye take care